जय सिया राम भक्तजनों, आप सभी भक्तजनों का हमारे चैनल Shabad Manthan पर स्वागत है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं ये भगवान की बातें किसी और तक भी पहुँचें और आप परम सेवा के भागीदार बने तो इन वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और मेरे चैनल पे जो मैं वीडियो डालती हूँ उनकी नोटिफिकेशन अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें। आज हम बात करेंगे कि हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, ये कल्याणकारी महामंत्र है। इस मंत्र के ऊपर दो वीडियो चैनल पे पहले ही डाल रखी है मैंने, और जब मैंने वो वीडियो डाली तो कई मेरे पास कमेंट आए कि पहले हरे कृष्ण बोलना चाहिए। मैंने वीडियो में बोला है हरे राम हरे राम पहले। और कई बार ऐसे भी कमेंट आ चुके हैं कि हमें बताइए हम पहले इस मंत्र का जाप करते समय राम का उच्चारण करें या कृष्ण का करें। देखो, ये मंत्र कलयुग का महाकल्याणकारी मंत्र है, क्योंकि इस मंत्र के जाप से चमत्कारी फल मिलते हैं और इस मंत्र में राम, कृष्ण और हरि तीनों का ही सोलह बार इस तरह से प्रयोग किया गया है आगे पीछे कि इस मंत्र का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से अब प्रश्न ये उठता है कि पहले राम लगाएं या कृष्ण बोलें। देखो, आपके विश्वास पर निर्भर करता है। राम कहो चाहे कृष्ण कहो, फल तो दोनों का बराबर मिलता है, परंतु अपना अपना विश्वास है सबका। हमारे विश्वास के अनुसार हम पहले राम लगाते हैं जब उच्चारण करते हैं इस मंत्र का या जाप करते हैं, क्योंकि अगर आप तरीके से हिसाब से देखेंगे तो पहले भगवान राम अवतरित हुए हैं, कृष्ण बाद में हुए हैं। त्रेता युग में पहले भगवान राम का अवतार हुआ है और फिर द्वापर युग में भगवान कृष्ण का अवतार हुआ है। तो पहले राम का अवतार हुआ, इसलिए हम पहले राम लगाते हैं। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
और हरे का मतलब यहाँ हरि से है, ठीक है, क्योंकि जिनको ज्ञान नहीं है उनको पता नहीं होता है। और आप, और अगर आप इस मंत्र का अर्थ जानना चाहते हैं तो इस मंत्र की दो वीडियो है चैनल पे, उसमें एक वीडियो में मैंने अर्थ भी बताया है और उस दूसरे में उसके लाभ बताए हैं। तो आप उन दोनों वीडियो को देखें और विश्वास के साथ आप इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपको इसके चमत्कारी फल मिलेंगे। और अगर आप चाहे राम लगाओ चाहे कृष्ण पहले लगाओ, आपके विश्वास पर निर्धारित करता है कि आप पहले किसको लगाना चाहते हैं, राम को या कृष्ण को, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप पहले कृष्ण बोले, राम बोले, विश्वास से बोले, जो भी बोले, श्रद्धा से बोले, भाव से बोले, आपको फल अवश्य ही मिलेगा। तो आज की ये छोटी सी वीडियो मैंने इसीलिए बनाई है ताकि ये बात मैं आप सब तक पहुंचा सकूं और आप सब इस मंत्र का पूरा लाभ उठा सकें, क्योंकि जब तक कोई दुविधा मन में होती है, कोई शंका मन में होती है, तो उसका लाभ भी पूरा मिल नहीं पाता। तो मेरे हिसाब से तो मैं हरे राम हरे राम बोलती हूँ, आपकी मर्जी है, आप हरे कृष्ण पहले बोल सकते हैं, परंतु ना ही हरे राम बोलना गलत है, ना ही हरे कृष्ण बोलना गलत है, दोनों ही ठीक हैं। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम भक्तों।